किसान साथियों, ये सितंबर का महीना है जो कि आज लगभग आधा पूरा हो चुका है। इस महीने में हमें नींबू के पौधों में कुछ आवश्यक कार्य करने होते हैं, जिनकी हर किसान प्रत्येक वर्ष इंतजार करता है। उनमें से पहला कार्य है हस्त बहार के लिए पौधों में ताव देना। हस्त बहार के नींबू हमें मार्च अप्रैल में मिलते हैं, लेकिन कुछ कारण ऐसे भी होते हैं जो मनुष्य के हाथ में नहीं होते, और उन कारणों में से एक है असमय बरसात का होना। आप सबको पता है कि 1 सितंबर से लेकर और 20 सितंबर तक हम अपने पौधों में पानी बंद कर देते हैं और सफाई आदि कराते हैं। सफाई के बाद उन पौधों में हम खोरा लगाते हैं। जब मैं खोरा कहता हूं तो कई किसान मुझसे पूछते हैं कि ये खोरा क्या होता है। मैंने बार-बार बताया है कि जो पौधा होता है नींबू का, जो पौधा होता है नींबू का, ये देखिए ये पौधा है, इससे एक फीट जगह छोड़ दीजिए, यहाँ तक छोड़ दीजिए, लगभग एक डेढ़ फीट जगह छोड़ दीजिए, और यहाँ से लेकर इस जगह से लेकर जहाँ तक उसकी शाखाएं फैली होती हैं उन जगह को कम से कम 6 से 8 इंच गहरी खुदाई करनी है। इसे कहते हैं खोरा लगाना। ये ध्यान रहे कि तने से पौधे की उम्र के अनुसार आपको जगह छोड़नी है, क्योंकि वहाँ पर प्राथमिक जड़ें होती हैं जो पौधे को सहारा देती हैं। उसके बाद कम से कम, मतलब ये दूरी तने से कम से कम 1 फीट होगी और 1 मीटर तक हो सकती है, जो कि आपके पौधे की उम्र पर निर्भर करती है। उस दूरी से लेकर जहां तक उसका फैलाव हो वहां तक आपको गहरी खुदाई करनी है। इसे हम खोरा लगाना कहते हैं। खोरा लगाने से होता क्या है, हमें यह भी देखना चाहिए कि क्यों कह रहा है कोई, भाई बहुत मेहनत लगती है हमारी इसमें। खोरा लगाने से जो द्वितीयक जड़ें होती हैं, यानी कि जो आपकी भोजन लेने वाली जड़ें होती हैं, वे कट जाती हैं और वे सूख जाती हैं। ये हम इसलिए करते हैं कि जब हम इसमें पानी देंगे और खाद लगाएंगे तो फिर से नई जड़ों का विकास होगा और वे जड़ें आपको जब पानी देंगे और खाद देंगे तो ढूंढती हुई खाद और पानी को दूर तक फैल जाती हैं, और फिर जो कि नई जड़ें जवान भी होती हैं वो अधिकतम भोजन और पानी ग्रहण कर पौधे को देती हैं। इससे फ़ायदा होता है। इससे नुकसान क्या होता है? इससे नुकसान यह होगा कि कुछ साल बाद अगर आप इन जड़ों को नहीं काटेंगे तो वहाँ एक जाला बन जाएगा और इतना घना जड़ें हो जाएंगी कि आपको वहाँ पर नई जड़ों का विकास नहीं होगा, पौधे को भोजन नहीं मिल सकेगा। चाहे आप कितना भी खाद डालो, कितना भी पानी दो, और पौधा आपका स्वस्थ नहीं होगा। चलिए, ये तो बात हुई हमारी कि हमें खोरा लगाने की। किसान साथियों, इस समय ताव देने के लिए कम से कम पंद्रह दिन का आवश्यकता होती है। अगर अच्छी धूप निकले तो सबसे पहले अपने पौधों के आसपास की सफाई कराइए। देखिए, जैसे मैंने सफाई कराई हुई है, आप देखिए ये इधर नींबू के पास देखिए, मैंने जड़ों के पास सफाई कराई हुई है। अब इस सफाई के बाद आपको यहाँ पर गहरी गुड़ाई करनी है। अब समस्या क्या आती है कि आज लगभग आधा महीना गुजर चुका है। ये काम हमें एक सितंबर को शुरू करना चाहिए था, हम पंद्रह दिन लेट हो चुके हैं। इसका मुख्य कारण ये हुआ कि असमय की बारिश होना, जो कि सितंबर के महीने में अक्सर होती है। आप सबको पता होगा कि उत्तर भारत में आजकल आप देखिए अभी भी आसमान में बादल छाए हुए हैं। पिछले पाँच दिनों से यहाँ लगभग रोज़ वर्षा हो रही है, जो कि हस्त बहार के लिए बहुत ही खतरनाक चीज़ है। इसमें हमें फूल समय पर लाने के लिए लोहे के चने चबाने पड़ेंगे। वो क्या होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। जिन भाइयों के यहाँ बारिश नहीं हुई है, आशा है सबको पता है कि उन्होंने खोरा लगा दिया होगा। अगर नहीं लगाया है तो अभी भी लगा दीजिए। अगर आपके खेत में खोरा लगाने के लायक ज़मीन है, यानी बारिश अधिक नहीं हुई है, खोरा लगा दीजिए। तीस सितंबर तक कोई भी समस्या नहीं है। कम से कम पंद्रह दिन के लिए आप खोरा लगाइए। इसे कहते हैं ताव देना, नींबू में ताव देना। इससे पहले एक काम और कर लीजिए। आपके पौधे में अगर कोई भी सूखी टहनी है उसको काट दीजिए। जिस दिन आप खोरा लगाएंगे उस टहनी को काट दीजिए। और जो नीचे शाखाएं आ रही हैं, उम्मीद है कि आपने पहले ही उनको कट कर चुका होगा कि कोई भी शाखा ज़मीन पर न छुए। अगर नहीं किया है तो उनको काट दीजिए। इसके बाद आप, चूंकि बरसात का मौसम ख़त्म हुआ है, एक सीओसी और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन, सीओसी तीन ग्राम प्रति लीटर, स्ट्रेप्टोसाइक्लिन आप हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स लिमिटेड का ही लेना। एक ग्राम प्रति दस लीटर लेकर पौधे को अच्छी तरह से नहला दीजिए और थोड़ा उसकी जड़ में भी दे दीजिए। इसके बाद आप खोरा लगाइए और पौधे को छोड़ दीजिए। इसका फ़ायदा ये होगा कि जो भी आपके पौधे में कहीं कट वगैरह लगा है उससे कोई इन्फेक्शन नहीं होगा।
किसान साथियों, हम प्रत्येक वर्ष हस्त बहार की तैयारी की बातें बताते हैं। जब पंद्रह दिन हो जाएंगे, इसको कम से कम पंद्रह दिन हो जाएंगे, तो आपको पौधों में फ्लड से पानी देना है। ध्यान रखना है कि खोरे के बाद आपको फ्लड से पानी देना है और उससे पहले आपको इनमें खाद लगाना है। जो खाद लगाना है उसकी मात्रा हमने पिछले वर्ष भी बताई थी और इस पर हस्त बहार का एक लेख भी हमारी वेबसाइट पर पड़ा हुआ है नींबू की बागवानी में। आप उसको डाउनलोड करिए और अगर आपके पौधे पाँच साल या उससे बड़े हैं तो खाद की जो मात्रा बताई है वह लीजिए। अगर उससे छोटे हैं, मेरी अनुशंसा है कि तीन वर्ष से छोटे पौधे पर आप फल न लें या ताव न लगाएं, उससे पौधे को नुकसान हो सकता है। अगर आपका पौधा तीन वर्ष का हो चुका है या चार वर्ष का है तो उस मात्रा को आधी कर दीजिए। और जब खोरा लगाते हुए पंद्रह दिन हो जाएं तो आप एक रिंग बनाइए, इस सब खाद को मिलाकर उसमें डालिए और फिर उसमें फ्लड से पानी दीजिए। और फ्लड से पानी देते हुए एक ध्यान और रखना है कि इसमें आपको तीन बार पानी देना है, प्रत्येक पाँच दिन के बाद तीन बार पानी देना है। और आप देखेंगे कि अक्टूबर के अंत आते आते आपके बगीचे में फूल ही फूल दिखाई देंगे। उस समय क्या करना है, या अगर आपको बारिश अभी भी होती है, आपको खोरा एक अक्टूबर को लगाना पड़ रहा है या बीस सितंबर को लगाना पड़ रहा है या पच्चीस सितंबर को लगाना पड़ रहा है, अगर यह खोरे का काम आपका एक अक्टूबर के बाद पहुंच जाता है, यानी जो पहला पानी देंगे वो एक अक्टूबर के बाद होता है, तो पौधों में कुछ हमें ऐसी दवाइयाँ देनी होंगी जो पौधे की वानस्पतिक वृद्धि को रोककर उसमें फूल इंड्यूस करेंगी, वो हम अगले वीडियो में बताएंगे। किसान साथियों, नींबू वर्गीय पौधा बहुत ही पानी के प्रति संवेदनशील होता है। आपको यह ध्यान रखना है कि पौधे की जड़ से कम से कम शुरू में भी अगर पौधा लगाते छः इंच दूर तक पानी रहना चाहिए। और उसके बाद जैसे जैसे पौधा बड़ा होता है तो जहाँ तक हम खोरा लगाते हैं जितने एरिया में, उसी एरिया में पानी आना चाहिए। और एक बात और ध्यान रख लो, जो उत्तर भारत के लोग हैं वो ध्यान रखें इस चीज़ का कि नींबू की बागवानी अगर अच्छी करनी है तो आपको ड्रिप का इंतज़ाम करना पड़ेगा। हमें नींबू के तने के पास पानी नहीं देना है, हमें वहाँ तक नमी पहुँचानी है। जो मध्य भारत या पश्चिम भारत या दक्षिण भारत के लोग हैं वो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपको अगर फ्लड से भी पानी दे रहे हैं तो आप ये ध्यान रखें कि वो तने को टच ना करे। मैंने कई बार बताया है कि उसको थोड़ी मिट्टी ऊंची कर दें वहाँ से। ऊंची का मतलब आपको ढेर नहीं लगाना है, थोड़ी इस प्रकार करें, नाली इस प्रकार बनाएं कि तने के पास पानी ना जाए। किसान साथियों, मैंने ये बताया हस्त बहार की तैयारी और इसमें आने वाली समस्याएं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।